तो दोस्तों, वेब सीरीज के कहानी की शुरुआत एक रत्ना नाम की औरत को दिखाते हुए शुरू होती है, जो अपने पति और अपनी बेटी के साथ एक किराए के मकान पर रहती है और इसका पति टैक्सी चलाकर अपने घर का गुजारा करता है और रत्ना भी एक आलीशान मकान में काम करती है और रत्ना इस आलीशान मकान में पूरे दस सालों से काम कर रही है। फिर एक दिन रत्ना पार्क में अपनी मेम साहब के कानों में Jhumke देख लेती है और ये Jhumke डायमंड के होते हैं, जिनकी कीमत तीन लाख पंद्रह हजार रुपए की होती है। अब रत्ना को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि इन झुमकों की कीमत क्या है, बस उस दिन से ही रत्ना का इन झुमकों पर दिल आ जाता है। अब रत्ना अपने फोन में अपनी मेम साहब की दो चार फोटो ले लेती है और रात को अपने पति को इन झुमकों को दिखाती है और अपने पति को साफ बोल देती है कि जब तक तुम मुझको इन झुमकों को लाकर नहीं दोगे, मुझको हाथ लगाने की कोशिश मत करना। अब दोस्तों, इसका पति कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि जितना पैसा वो कमाता है इन पैसों में वो अपने घर का सही से खर्चा भी नहीं चला पाता और इस झुमकों को खरीदने की तो बहुत दूर की बात है। अब रत्ना का जो मकान मालिक होता है वो पहले से रत्ना को गंदी नजरों से देखता था और अब तो रत्ना के करीब जाने का इससे अच्छा मौका उसको और कभी नहीं मिलेगा, तो इसीलिए वो जानबूझकर रत्ना के आने से पहले इन झुमकों को टेबल पर रख देता है। अब जैसे सुबह को रत्ना काम पर आती है तो ये झुमको उसको टेबल पर रखे हुए दिख जाते हैं और इन झुमकों को देखते ही दोस्तों वो इतनी खुश होती है, होती है कि जैसे इसको दस करोड़ की लॉटरी लग गई हो और उसके बाद इन झुमकों को वो कानों में पहनकर सेल्फी लेना शुरू कर देती है। इतने में ये आ जाता है और इसको देखकर इसके होश उड़ जाते हैं। ये बोलते हैं कि साहब जी, ये Jhumke टेबल पर रखे थे, मैं तो बस इनको पहनकर देख रही थी। तो ये अपने मालिक को बताती है कि मैं क्या करूं, जब भी मैं इन झुमकों को देखती हूँ तो मेरा दिल मचलने लगता है। तो इस पर ये छिचोरा बोलता है कि मैं जानता हूँ कि तुमको ये Jhumke बहुत पसंद है, अगर तुम चाहो तो ये Jhumke तुम्हारे हो सकते हैं, लेकिन उससे पहले तुमको भी मेरे मचलते हुए दिल को शांत करना पड़ेगा। और दोस्तों, सस्पेंस को दिखाते हुए वेब सीरीज का Episode-1 यहीं पर समाप्त हो जाता है। तो अगले एपिसोड में क्या होने वाला है उसकी भी स्टोरी जानने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं और स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर भी जरूर बताएं।